हाँ, जैसा कि आप जानते हैं, वर्तमान सरकार ने ऑनलाइन शिक्षण व्यवस्था जारी की है। इस क्रम में मैं हनुमान सिंह इंटर कॉलेज सोनहौली गाजीपुर के तरफ से मोहन प्रजापति विज्ञान शिक्षक कक्षा नौ के लिए मैं जीव विज्ञान से संबंधित इकाई पाँच के विषय में आपको सामान्य जानकारी दे रहा हूँ। इस अध्याय को आप देखिए और इसके बारे में समझने का प्रयास कीजिएगा। जीवन की मौलिक इकाई कोशिका। कोशिका की परिभाषा इस प्रकार है, जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं और कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने सन सोलह में किया था। और इसके पीछे वाले में मैं बताया था कि कोशिका दो प्रकार की होती है, एक प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। कक्षा नौ के विद्यार्थी ध्यान दें, प्रोकैरियोटिक का मतलब प्रारंभिक कोशिका, यूकैरियोटिक का मतलब विकसित कोशिकाएँ। और इस विकसित कोशिकाओं में जिसमें सभी विकसित कोशिकांग माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक, ई आर, गाल्जिकाय पाए जाते हैं, उनको विकसित कोशिकाएँ कहते हैं और जिनमें यह नहीं पाए जाते हैं उन्हें प्रोकैरियोटिक कोशिका कहते हैं। आइए आपको मैं कोशिका के प्रमुख भागों के बारे में बता रहा हूँ। कोशिका के प्रमुख भाग, पार्ट्स ऑफ सेल, कोशिका आवरण, कोशिका द्रव्य और केंद्रक। अब आप ध्यान से देखिए, कोशिका के चारों तरफ जो पाई जाने वाली पतली झिल्ली होती है उसे कोशिका आवरण कहते हैं और इसके अंदर पाए जाने वाले द्रव को कोशिका द्रव्य कहते हैं और इसके बीच में एक गोलाकार घनाकार रचना होती है उसे केंद्रक कहते हैं। और कोशिका द्रव्य में महत्वपूर्ण अंगक कोशिकांग जिसे कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक, गाल्जिकाय, ई आर, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और विशेष रूप से राइबोसोम और रिक्तिका भी पाई जाती है। आप लोगों को मैं क्रमशः ये जो चित्र बना करके आपके वीडियो पर डाला हूँ, इसको आप देखिए। यह पादप कोशिका है और इस पादप कोशिका में विशिष्ट अंतर क्या होता है उसके बारे में संक्षेप में बता रहा हूँ। कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है और इसमें हरित लवक पाए जाते हैं, महत्वपूर्ण अंगक है। और तीसरा है, इसमें रिक्तिकाएँ जो होती हैं एक से अधिक और बड़ी होती हैं और यह तीनों चीज़ जो है जंतु कोशिका में अनुपस्थित होती हैं। आइए आपको इससे संबंधित और जानकारी दे रहा हूँ। माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन से संबंधित कार्य होता है जिसके परिणाम स्वरूप ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है और ऊर्जा निकलती है और यह ऊर्जा एटीपी अणुओं के रूप में संचित कर ली जाती है। आइए हरित लवक के बारे में बताऊं। हरित लवक यह हरे रंग का प्रकाश संश्लेषी वर्णक होता है, इसमें प्रकाश संश्लेषण से क्रिया होती है। गाल्जी काय विभिन्न प्रकार के पाचक एंजाइमों का स्रावण करते हैं। ई आर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यह विभिन्न प्रकार के पदार्थों के स्थानांतरण में सहायता करता है। राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। आइए इसके बीच में एक तो रिक्तिका देख रहे हैं। रिक्तिका का महत्वपूर्ण कार्य यह है कि यह कोशिका द्रव्य और रिक्तिका के बीच में जल का संतुलन बनाए रखने में सहायता करता है। आइए केंद्रक के बारे में बताते हैं। यह कोशिका के जैविक क्रियाओं का नियंत्रण करता है और समस्त आनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाने में यह सहायता करता है।